गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम आपके साथ बुक से चैप्टर नंबर सिक्सटीन भोर और बरखा रीड करेंगे। जो ये भोर और बरखा कविता है, ये मीरा जी के द्वारा रचित है। ये मीरा के पद कहे जाते हैं। मीरा जो कि श्री कृष्ण की अनन्य भक्त थी, उनके समान कोई भी इतना बड़ा भक्त नहीं था। उन्होंने ही श्री कृष्ण के बारे में इस पद में लिखा है। इन दो पद में एक भोर है और एक बरखा, यानी एक सुबह से संबंधित ये पद है और दूसरा बरखा यानी बारिश से संबंधित पद है। तो आज हम पहले भोर वाला पद पढ़ लेते हैं। जागो बंसी वारे ललना। तो जो ये पद है ये मीरा जी के द्वारा तो रचित है, लेकिन मीरा ने एक तरह से बताया है कि इसमें यशोदा माँ श्री कृष्ण को उठा रही है क्योंकि सुबह का समय हो गया है। तो वो बोल रही है कि जागो बंसी वारे ललना, कि हे बंसी बजाने वाले, बंसी को धारण करने वाले श्री कृष्ण उठ जाओ मेरे प्यारे। रजनी बीती भोर भयो है, घर घर खुले किवारे। रजनी बीती यानी रात बीत गई है, भोर भयो है, तो भोर भयो यानी सुबह हो गई है। घर घर खुले किवारे, घर घर हर घर के दरवाजे खुल गए हैं, यानी सुबह होती है जब लोग उठते हैं तो अपने घर के दरवाजे भी खोल लेते हैं, रात को जैसे बंद करके सोते हैं सब, तो घर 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 के दरवाजे खुल गए हैं। गोपी दही मतत, गोपियाँ दही मथ रही है, दही बना रही है। सुनियत है, सुन रहा है। कंगना के झनकारे, उनके कंगन की जो झनकार है वो सुन रही है, क्योंकि जब वो गोपियाँ दही मथ रही है तो जब वो हाथ से दही मथ रही है तो उनके कंगन की छन छन की आवाज़ आ रही है। उठो लाल जी, हे लाल जी उठो, भोर भयो है, सुबह हो गई है। सुर नर ठाड़े द्वारे, सुर यानी देवता, नर यानी मानव, देवता और मानव इंसान यानी आपके द्वारे आपके दर्शन के लिए खड़े हैं, अब आप उठ जाओ। ग्वाल बाल सब करत कुलाहल, ग्वाल बाल जो तुम्हारे मित्र हैं सब कुलाहल यानी शोर मचा रहे हैं, तुम्हें बुलाने के लिए आवाज़ें दे रहे हैं। जय जय शब्द उचारे, और वो जय जय का शब्द का उच्चारण कर रहे हैं और वो तुम्हें बुला रहे हैं, तुम्हें आवाज़ दे रहे हैं। माखन रोटी हाथ महलीनी, गौवन के रखवारे। अब श्री कृष्ण उठ गई है और उन्हें यशोदा माँ ने माखन और रोटी खाने को दी है, तो वो माखन रोटी हाथ में ले रखी है उन्होंने। गौवन की रखवाली, गायों की रखवाली करने वाले श्री कृष्ण हैं। मीरा के प्रभु गिरधर नागर, शरण आया को तारे। मीरा कहते हैं कि हे प्रभु गिरधर नागर, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, गिरी को धारण करने वाले भगवान आया, शरण आया को तारे, जो भी आपकी शरण में आए उनका उद्धार कीजिए। इसी के साथ हमारा जो ये मीरा का पहला पद है वो कंप्लीट हुआ।